हालो एन वेलकम टू टेक डॉक, टेक कमपरीजन्स में आप सभी का स्वागत है, आज हम बात करने जा रहे हैं, चार मोबाइल फोन की, रेड्मी नॉट फाइव प्रो, इन्फिनिक्स जीरो फाइव, ओपो एफ सेवन और वीवो वी नाइन की, आगे सीन सभी के स्क्रीन या दिखावे के बाद, पीछे से भी चारो के चारो मोबाइल अगर देखे तो, रेड्मी नॉट फाइव, इन्फिनिक्स जीरो फाइव, और वीवो वी नाइन, तीनो के तीनो में डियूल केमेरा दिखते हैं, जबकि ओपो एफ सेवन में सिंगल के आई दे रहा है, जनरल फीचर्स में कॉमन फीचर्स की बात करें तो सभी के सभी, GSM Dual Sync, 2G, 3G, 4G, लिथियम आयन बैटरी, FM रेडियो, लाउड स्पिकरो, और 3.5 mm जेक के साथ है, रिलीस की बात करें तो सबसे आगे है, ओपो एफ सेवन और वीवो वी नाइन, जो की मार अपनी अपनी कंपनी के हिसाब से कस्टमाइज किया गया है, सिम की बात करें तो सभी कैस अभी Dual SIM है, नेनो प्लस नेनो तीन है, जबकि माइक्रो प्लस माइक्रो सिम, इन्फिनिक्स 05 में है, रेड्मी 05 प्रो आपको हाइब्रीड Dual SIM दे रहा है, जबकि बाकी के तीनों मे है, डेडिकेटेड मेमरी स्लोट है, बैटरी की बात की जाए, तो यहाँ पे 4350 एमेज की बैटरी के साथ तप है, इन्फिनिक्स 05, अला कि 4000 एमेज की बैटरी के साथ, टेड्मी 05 प्रो भी खास पीचे नहीं है, जो कि फास्ट बैटरी चार्जिंग दे रहा है, जबकि इ 9mm तिकनेस, इन्फिनिक्स 05 और वीवर V9 की बी है, यहाँ पे फ्रंट क्लास, अलमिनियम बोडी के साथ 3 है, जो कि मेटल बोडी इन्फिनिक्स 05 की है, सबसे कम बेट वाला वीवर V9 150 ग्राम का है, यहाँ पे कलर आप्शन आपको रेड्मी 05 प्रो दे रहा है, जो कि चा LCD है, जो कि कम टेंपरेचर पे चलता है, थोड़ी सी बेटर स्क्रीन उसको आप कह सकते है, सबसे बड़ी स्क्रीन 6.3 इंच की वीवर V9 की है, और पिक्सेल्स की बात करें तो ओफवा F7 और वीवर V9 में सबसे ज्यादा पिक्सल है, इन्फिनिक्स 05 16 by 9 डिस्प्ले रेश् के साथ है, जबकि बाकी के तीन आज के फेशनेबल 18 by 9 रेश्यो के साथ है, और 05 PPI पिक्सल देंसिती के साथ ओपा F7 की डिस्प्ले सबसे अच्छी मानी जाएगी, बाट रेड्मी 05 प्रो और V9 यहां पे बहुत पीच्छे लू नहीं है, कॉर्निंग गोरिला ग्लास रे Vivo V9 मैदान यहां पे मार जाता है, 85.2 पर संती स्क्रीन तो बॉडी रेश्यो, जो की मेजॉर्टी ओप दो मॉबिल्स अवेलेबल में सबसे ज्यादा है, पर्फॉमन्स की बात की जाए तो सभी की सभी ओटागोर और 64-bit आर्किटेक्टर के साथ है, वालकॉम स्नेपड्रे Dragon 626 है, यहां पे सबसे ज्यादा Clock Speed Infinix 05 की है, जबकि GPU सबसे अच्छा मुझे तो Redmi Note 5 Pro का लगा है, 4 या 6 GB RAM के साथ Redmi Note 5 Pro है, Infinix 056 GB के साथ है, जब भागी के दो 4 GB RAM में अविलेबल है, स्टोरेज की बात की जाए तो Infinix 05 में 164 GB के अलावा 128 GB का ओप्शन है, बाकि सभी के साथ है, जबकि memory slot सभी में available है, performance bench का marks की बात की जाए तो Redmi Note 5 Pro में बेजमार्क 2, बेजमार्क OS 2, और बेजमार्क X और अंटू 2 सभी मिलते है, ओपो F7 में भी हला कि 3 मिल रहे है, जबकि 4 के 4 में available है, वो अंटू 2 स्कोर है, जो ओपो F7 में सबसे ज्यादा है, अला कि Redmi Note 5 Pro क तो स्कोर भी जड़ा पीछे नहीं है, प्राइमरी कैमेरा की बात की जाए तो सभी के सभी फेस डिटेक्शन, फोटो फोकस आइस और कंट्रोल, एक्सपोजर, कंपेंसेशन, HDR, डिजिटल जूम, फेस डिटेक्शन, टच्पूपोकस और फोटो फ्लेश के साथ है, यहां प दो इंफिनिक्स 05 और वीओ वी नाइन दे रहे है, और दो फोन एफ सेवन और वी नाइन और फोर वीओ में ज्यादा पिक्सेल की आपको इमेज क्वालिटी मिल आ रही है, अप्टिकल जूम यहां पे इंफिनिक्स 05 दे परा है, जो प्राइमरी कैमेरा में बहुत की रेकोंडिंग दे रहे है, सेकंडरी कैमेरा की बात करें तो एफ सेवन और वी नाइन में 24 मेगापिक्सेल का सेकंडरी कैमेरा है, जब की 20 मेगापिक्सेल रेड्मी 05 और एंफिनिक्स 05 में 16 मेगापिक्सेल के कैमेरा है, जो दोनों के दोनों LED फ्लेश के साथ है, सेंसर इसकी बार की जाए तो सभी में कॉमन है स्लरोमेटर फ्रोक्सिमिटी लाइट जी पीएस एजी पीएस ब्लुटूथ कमपास वाइफाई रियर फिंगर्प्रिंट सेंसर ब्लुटूथ वर्जन 5 आपको रेड्मी नौट 5 प्रो देपा रहा है और इंट्रारेड जो कि ये परस प्रोक्त वाइट वह अच्छी है और व्यूट वी नाइन की बोली की सबसे कम 0.306 अगर इसमें से फोन लेना है तो को साल ले चारो के चारो बहुत ही अच्छे फोन है यहाप में आयर सेंसर अगर आपको चाहिए बेस्ट जीप्यू बेस्ट केमिंग चाहिए लैटिस्ट चाहिए रेम ज्यादा चाहिए पास्ट चार्जिंग चाहिए और गुद अन्तुत स्कोर चाहिए तो रेट्मी 05 प्रो अच्छा है अगर आप कैमेरा के ज्यादा शोकीन है तो एक्स ऑप्टिकल जूम आपको अट्रेक कर रहा है ड्यूल एलेडी अट्रेक कर रहा है मोर र चाहिए तो इन्पिनिक्स 05 प्रसंद करिये और पॉर एप सवन सबसेटीन है लाज स्क्रीन है लीस्ट सार यूस हैड है सेकंडरी कैमेरा अच्छा है अन्टूटू स्कोर भी अच्छा है उनका और स्क्रीन रिजोलूशन भी उनका अच्छा है वी नाइन की अगर बात करे है वी वो की तो लेटेस्ट ओस लीस्ट वेट लाज स्क्रीन है स्क्रीन रिजोलेशन बेट स्क्रीन तो बोडी रेश्यो ड्यूल एलेडी और के वीडियो रेकोर्डिंग वीडियो रेकोर्डिंग के मामले में अगर आप कुछाना है तो भी नाइन अच्छा है लीस्ट सार सभी के सभी प्राइज यहां के लिखी गई है चार जीबी रैम वाला रेड्मी नॉट फाइव प्रो अप्खोर 14,000 के करीब और 6GB वाला सब्रहाजार के करीब मिल रहा है अगर इंटेनिक 05 में जा रहा है तो स्टोरज की सबसे दो पार्ट है 64GB वाला 18,000 के करीब और 128GB वाला 20,000 के करीब मिल रहा है अगर आपको करीदना है तो नीचे निक दी गई है उस पर जाके क्लिक करिए और करीए तैंक यू वरी मच प्लीज सब्स्राइब और शेर टेक्टाउं